मात्र दो दिन के बाद भारतीय टीम को अपना पहला टी ट्वेंटी मैच खेलना है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका और ये मैच डरबन में खेला जाएगा। लेकिन TEAM INDIA ke liye बुरी खबर आई है, स्टार गेंदबाज जो है वो बाहर हो चुके हैं series से और हो सकता है कि वो ओडीआई मैच भी नहीं खेलते हुए नजर आए। और भारतीय टीम के लिए एक बड़ा झटका है क्योंकि दीपक चाहर नहीं गए हैं दक्षिण अफ्रीका, उनके फादर की तबीयत खराब है एंड तीन टी ट्वेंटी मैचेस के लिए उनको टीम में शामिल किया गया था। याद रखें कि वो ओडीआई series में भी टीम में शामिल थे, सिर्फ टेस्ट मैच में नहीं है। टेस्ट मैच के स्क्वाड में दीपक चाहर नहीं है, लेकिन ओडीआई में भी थे और टी ट्वेंटी में भी थे। और पिछले दफा भी दीपक चाहर दक्षिण अफ्रीका गए थे, वहां पर बल्ले से और गेंद से दोनों में उन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस करके दिखाया था। और इस बार आपको याद होगा जिस तरीके से दीपक चाहर ने जो आपका चौथा टी ट्वेंटी मैच था वहां पर कमाल की गेंदबाजी उन्होंने की थी और भारतीय टीम को मैच जिताया था, लेकिन पांचवें मैच में नहीं खेले थे। तो TEAM INDIA यकीनन मिस करेगी। सूर्यकुमार यादव की कप्तानी के लिए एक बड़ा झटका है दीपक चाहर का नहीं होना। लेकिन खबर ये आ रही है कि ना सिर्फ टी ट्वेंटी में बल्कि हो सकता है कि ओडीआई series भी दीपक चाहर ना खेलते हुए नजर आए, जो कि सत्रह और उन्नीस और इक्कीस तारीख को खेला जाएगा। यानी कि जो आपके टी ट्वेंटी मैचेस हैं वो तो दस, बारह, चौदह हैं, लेकिन एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच सत्रह को है, फिर उन्नीस को है, फिर इक्कीस को है। और कहा जा रहा है कि उसमें भी दीपक चाहर जो है वो शायद नहीं खेलते हुए नजर आएंगे। और ये वाकई में शॉकिंग है, TEAM INDIA ke liye एक बड़ा झटका है। बट तब कर क्या सकते हैं, वो अपने फादर के साथ में है। हम लोग यही you know ऊपर वाले से दुआ कर सकते हैं, ऊपर वाले से प्रार्थना कर सकते हैं कि उनके फादर जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाए। और TEAM INDIA को दीपक की जरूरत है। I wish कि जल्दी से वो भी भारतीय टीम को ज्वाइन करे, लेकिन फिलहाल इस समय वो क्रिकेट खेलते हुए नहीं नजर आएंगे। और माना यह जा रहा है कि might be possible T twenty के अलावा ओडीआई में भी दीपक चाहर ना खेलते हुए नजर आए। तो भारतीय टीम के लिए झटका ही है। लेकिन आपकी नजर में कौन सबसे बेहतरीन विकल्प है दीपक की जगह पर, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो बने रहिए SPORTS TALK के साथ में, हर एक छोटी बड़ी इंफॉर्मेशन आपको इस चैनल पर देखने को मिलेगी।